Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Maharashtra Forest Department, Maharashtra वन विभाग की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, Maharashtra Forest Department में जो वैकेंसीज आपकी यहाँ पर जारी की गई हैं, ये आपके accountant, surveyor, forest guard, steno, junior engineer और आपके फ्रेंड्स जो अदर पोस्ट हैं उनके लिए आपकी जारी की गई है, जिनके लिए आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। साथ में फ्रेंड जो लिंक है इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड वो आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन बल प्रमुख महाराष्ट्र राज्य का ये official forest department recruitment 2023 portal आपका रहेगा। अप्लाई करने से पहले देखिए जो आपको एडवर्टाइजमेंट है वो आपको यहाँ पर रीड आउट कर लेनी है। इसके बाद स्टार्टिंग डेट जो है वो 10 जून 2023 रहेगी। 30 जून 2023 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक टैब मिलता है रजिस्टर का और एक टैब मिलता है लॉगिन का। आप चाहें तो यहाँ पर भी रजिस्टर टैब पर क्लिक कर सकते हैं और लॉगिन कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले रजिस्टर टैब पर क्लिक करेंगे, आपके सामने जो इंस्ट्रक्शंस पेज है ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो जो भी ये इंस्ट्रक्शंस हैं इनको आप कंप्लीट होने दें। इसके बाद आप इसे क्लोज करेंगे और I agree पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको यहाँ पर कुछ जानकारी फिल करनी है, जिसमें सबसे पहले आप देंगे यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और आपका लास्ट नेम। और ये ध्यान रखिएगा, फर्स्ट नेम और जो आपका लास्ट नेम है वो आपका यहाँ पर मैंडेटरी रहता है। और अगर फ्रेंड्स आपके नाम में फ्रेंड्स आपका कोई भी लास्ट नेम नहीं है, ओनली आपका जो नाम है उसमें सिर्फ फर्स्ट नेम ही है, तो उस कंडीशन में आप इस फर्स्ट नेम को ही लास्ट नेम में दोबारा से एंटर कर देंगे। आपको यहाँ पर कहा गया है if you don't have last name then you should fill your first name as a last name. तो आपको यहाँ पर क्लियर कहा गया है, तो आप यहाँ पर नाम की एंट्री करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कभी आपने अपना नाम चेंज किया है तो यस कर सकते हैं। क्या नाम है आपका बदला हुआ वो जानकारी आपको देनी है, नहीं तो आप नो करेंगे। आपका डीओबी क्या है तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे। आपका फ्रेंड्स जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। 30 जून 2023 को ये काउंट होकर आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले जेंडर सेलेक्ट करना है। मैट्रिकुलेशन का जो रोल नंबर होता है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करना होगा। इसके बाद मैट्रिकुलेशन का जो पासिंग ईयर है वो कौन सा है वो जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी है।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपके मोबाइल नंबर का, आपकी मेल आईडी का। तो आपके जो भी active and valid mobile number और मेल आईडी है वो आपको एंटर करने हैं और ध्यान रखिएगा इन पर आगे की जो कम्युनिकेशन डिटेल्स हैं वो आपको सेंड की जाएंगी, इसलिए active and valid mobile number, mail ID आप एंटर करें। इसके बाद है टेस्ट सेंटर डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस। तो आपका देखिए जो एग्जाम सेंटर है वो यहाँ पर आपका होने वाला है, तो महाराष्ट्र के ही आपको यहाँ पर जो एग्जाम सेंटर्स है वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप यहाँ पर लेना चाहते हैं वो सेंटर्स आप यहाँ पर ले सकते हैं। सेंटर्स फ्रेंड्स तीन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने होंगे। इसके बाद आप यहाँ से I agree करेंगे और उसके बाद जनरेट ओटीपी आप करेंगे। इसके बाद एक ओटीपी आपके पास आएगी, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आप इसे यहाँ से डिक्लेयर करेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और री वेरीफाई करेंगे। री वेरीफाई करने के बाद आपने जो भी डिटेल्स अब तक फिल की हैं, जैसे आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका रोल नंबर, आपका friends passing year, mobile number, mail ID, ये सब आपको दोबारा से शो होंगी। उसके बाद आप उसे वेरीफाई करेंगे और उसके बाद ही इसे सबमिट करेंगे, जिससे आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको फ्रेंड्स जो आपका रजिस्ट्रेशन पेज है इसको आप फ्रेंड्स यहाँ से प्रिंट निकाल कर या सेव करके अपने पास रख सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक नेक्स्ट स्टेप मिलता है पोस्ट सिलेक्शन का, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन है click here to fill the application, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपका जो इंस्ट्रक्शंस पेज है वो दोबारा से ओपन होगा, आप इसको कंप्लीट होने दें। कंप्लीट होने के बाद देखिए इन स्टेप पे आप इस फॉर्म को कंप्लीट करेंगे। पहले पर्सनल डिटेल, उसके बाद additional detail, communication detail, qualification detail और उसके बाद डॉक्यूमेंट एंड आपका पेमेंट। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले मैरिटल स्टेटस आपका सेलेक्ट करना है, तो आप अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लेंगे। आपका फ्रेंड जो फादर नेम है और जो मदर नेम है वो आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आप आएंगे, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है अप्लाइंग पोस्ट, आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, स्टेनोग्राफर के लिए, आप यहाँ पर फ्रेंड्स फॉरेस्ट गार्ड के लिए, सर्वेयर के लिए, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप उस पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। अगर आपका डोमिसाइल महाराष्ट्र है तो आप यहाँ पर यस करेंगे और कास्ट कैटेगरी आपकी कौन सी है इसमें से वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अप्लाइंग सर्किल आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, आप अपने अकॉर्डिंग जो भी अप्लाइंग सर्किल लेना चाहें वो आप ले सकते हैं। अगर आपका महाराष्ट्र का डोमिसाइल नहीं है और आप यहाँ पर नो करते हैं तो उस समय आप यहाँ पर सिर्फ ओपन कैटेगरी मतलब जनरल कैटेगरी से ही अप्लाई कर पाएंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर अप्लाइंग सर्किल सेलेक्ट कर सकते हैं। बस उस कंडीशन में आपसे फ्रेंड्स जो नॉलेज ऑफ मराठी लैंग्वेज है वो आपको फ्रेंड्स लिखना, पढ़ना, बोलना आना चाहिए, तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। ये चीज़ फ्रेंड्स आपको यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए।
इसके बाद friends mark of identification mark में कोई भी कट का निशान, कोई मोल, कोई बर्न का निशान है आपके चेहरे, हाथ, पैर पर, आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। नहीं है तो आप नो मार्क की एंट्री करेंगे। अब आपके पास देखिए कम से कम एक आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, जैसे PAN card, driving licence, voter ID या पासपोर्ट। आपके पास इनमें से जो भी ऑप्शन एप्लीकेबल है आपके पास है, आप चाहें तो एक से ज़्यादा दे सकते हैं, बाकी कम से कम एक आपको यहाँ पर देना होगा। तो पैन कार्ड है तो पैन कार्ड का जो नंबर है और पैन कार्ड पर जो नाम है वो आपको मेंशन करना है। इसके बाद I am volunteer submitted by identity proof पर क्लिक करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपकी एडिशनल डिटेल्स का है। तो देखिए अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो यस या नो कर सकते हैं। अगर आप यस करते हैं तो आपको यहाँ पर सर्विस पीरियड कब से कब तक आपका रहा है वो आपको जानकारी देनी है। स्पोर्ट्स पर्सन अगर आप हैं तो आप अपने जो आपकी अचीवमेंट लेवल है इंटरनेशनल, नेशनल या स्टेट लेवल, इसके अलावा कैटेगरी या लेवल कौन सा है, फुल नेम टूर्नामेंट का क्या है, कौन सा मेडल या अवार्ड आपको मिला है, सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी क्या है, वो सब जानकारी देनी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पर ग्रेजुएट पार्ट टाइम एम्प्लॉय हैं तो आप यस या नो कर सकते हैं। प्रोजेक्ट अफेक्टेड पर्सन है तो यस या नो कर सकते हैं। अर्थक्वेक अफेक्टेड है तो यस या नो करते हैं। डेली वेजेस लेबर है अगर आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में तो आप यस या नो कर सकते हैं। अगर आप ऑर्फन कैंडिडेट है तो यस या नो कर सकते हैं। सन या डॉटर है उन किसान के जिन्होंने सुसाइड कमेंट किया है तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। होम गार्ड है तो यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा नक्सल अटैक में फ्रेंड्स अगर कोई फॉरेस्ट एम्प्लॉय के अगर आप जो एक्सपायर हुए हैं उनके आप सन या डॉटर हैं तो यस या नो आप कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग ऑप्शन में आपको यस या नो करना होगा। इसके अलावा आपके खिलाफ कोई एफआईआर है या नहीं है, आपके अरेस्ट हुए हैं नहीं हुए हैं, आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। ये करने के बाद फ्रेंड्स आपको इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है कम्युनिकेशन डिटेल्स का। सबसे पहले है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है जहां पर आप प्रेजेंट में रहते हैं, तो पूरा एड्रेस आपको मेंशन करना है। मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूं, आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आपको एंटर करना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है, आपका डिस्ट्रिक्ट है, आपका पिन कोड है, ये जानकारी आप दे सकते हैं। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कीजिए और सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद आता है क्वालिफिकेशन। अब क्वालिफिकेशन में सबसे पहले यहाँ पर है आपका टेंथ। टेंथ में फ्रेंड्स आपको बोर्ड का नाम देना है, आपके स्कूल का नाम या इंस्टीट्यूट का नाम देना है। इसके बाद देखिए परसेंटेज ऑफ मार्क्स, आपका परसेंटेज है तो आपको मार्क्स ऑब्टेन मैक्सिमम मार्क्स देना होगा। सीजीपीए है तो आप यहाँ पर सीजीपीए ऑब्टेन कितना किया है, टोटल सीजीपीए क्या है, और यहाँ पर फैक्टर आपको मेंशन करना है। जैसे मान लीजिए आपने ऑब्टेन किया है यहाँ पर 9.5 या 9.4 सीजीपीए आपने जो है गेन किया है, कितने में से गेन किया है, 10 में से, तो यहाँ पर जो मल्टीप्लाई फैक्टर रहेगा ये 9.5 रहेगा। इसके बाद आपकी परसेंटेज ऑटोमेटिक काउंट होकर आ जाएगी। ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, मल्टीप्लाई फैक्टर में आपको 9.5 मेंशन करना है। इसके बाद देखिए इंटरमीडिएट की जानकारी आपसे पूछी गई है, तो have you pass higher secondary school examination certificate with science या मैथ या ज्योग्राफी या इकोनॉमिक, तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं अगर आपने इसमें पास किया है। और आप फ्रेंड्स इससे पहले अप्लाई करें, एलिजिबिलिटी कंडीशंस को चेक जरूर कर लें।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर दोबारा से आपको आपके देखिए बोर्ड का नाम देना है, आपको फ्रेंड्स आपके स्कूल का नाम देना है, आपका परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है वो आपको सेम परसेंटेज है, सीजीपीए है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स मार्क्स ऑब्टेन कितने हैं, टोटल मार्क्स कितने हैं, जानकारी आपको प्रोवाइड करनी है और आपका पासिंग ईयर क्या है वो आपको जानकारी प्रोवाइड करनी होगी। अब डिग्री में फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई डिग्री है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, किस इंस्टीट्यूट से आपने पास की है, किस मंथ एंड ईयर में पास की है, परसेंटेज है, सीजीपीए है, वो आप दे सकते हैं। कोई अदर हायर क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी भी प्रोवाइड कर सकते हैं। नीचे है एक्सपीरियंस, तो फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर अपने एक्सपीरियंस की जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर एक्सपीरियंस नहीं है, उस पोस्ट के लिए मैंडेटरी भी नहीं है, तो अपने एक्सपीरियंस को आप ब्लैंक छोड़ेंगे और उसके बाद ही सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जब आपकी डाटा यहाँ पर सेव हो जाएगी, इसके बाद आता है डॉक्यूमेंट अपलोड। सबसे पहले है रिसेंट पासपोर्ट फोटोग्राफ, इसके बाद है सिग्नेचर। अब यहाँ पर देखिए आप आई वाले सेक्शन पर आएंगे तो आपको सारी गाइडलाइन मिल जाएंगी। क्लिक टू अपलोड पर क्लिक करेंगे तो भी आपको यहाँ पर गाइडलाइन मिल जाएंगी। तो फोटोग्राफ फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करना है, आईडी प्रूफ आपको यहाँ पर अपलोड करना है। इसके अलावा स्कैन टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको अपलोड करनी है, ग्रेजुएशन डिग्री सर्टिफिकेट आप अपलोड कर सकते हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स स्मॉल फैमिली अंडरटेकिंग आपको यहाँ पर अपलोड करना है। अब ये फ्रेंड्स जो सर्टिफिकेट है वो आपको कहाँ से मिलेगा, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए click here to download copy of undertaking आपको यहाँ पर दी गई है। आप यहाँ पर इसे फिल करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स इसे फिल करने के बाद सिग्नेचर वगैरह करने के बाद फ्रेंड्स आप इसे यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आपको अपलोड करनी है। और यहाँ पर फ्रेंड्स साइज वगैरह है सब आपको यहाँ पर दिए गए हैं और ये जेपीजी या पीडीएफ फॉर्मेट में आपको अपलोड करने हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स क्लिक here upload पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। अपलोड करने के बाद नीचे फ्रेंड्स फीस आपको शो करती है, फीस आप ऑनलाइन मोड में जमा करवाएंगे और इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलते हैं डिक्लेरेशन के। तो जितने भी डिक्लेरेशन के ये ऑप्शंस हैं ये सारे आपको यहाँ पर टिक करने होंगे और ये ज़रूरी है करना। इसके बाद आप यहाँ से प्रीव्यू चेक करेंगे। प्रीव्यू चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कोई भी गलती कर दी है आप बैक जाकर सही कर लें। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो ही आप इसे सबमिट यहाँ से करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके यहाँ पर पेमेंट का है। पेमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए यूपीआई का ऑप्शन भी है, कार्ड का ऑप्शन भी है, जिसमें वीज़ा या मास्टर कार्ड या रुपे कार्ड आपका कोई भी है, या नेट बैंकिंग अगर आप यूजर है तो आप कोई भी यूजर के थ्रू पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं। तो मल्टीपल ऑप्शंस हैं, जैसे आपके पास मान लीजिए रुपे कार्ड है तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो कार्ड की डिटेल्स हैं वो आप यहाँ पर फिल करेंगे और फिल करने के बाद आप पे नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब प्रोसेस आपकी कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पर देखिए आपका जो फॉर्म है वो आपको सबमिटेड यहाँ पर शो करेगा। और फ्रेंड्स आप यहाँ पर click here to fill the application form कर सकते हैं अगर आप किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई यहाँ पर करना चाहते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप Maharashtra Forest Guard Recruitment 2023 का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है तो लाइक SUBSCRIBE एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.